जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों अभी भी बहुत सारा कन्फ्यूजन बना हुआ है section 43 बी उसका जो clause h है उसको लेकर के। आपको पता होगा msme से रिलेटेड ये कन्फ्यूजन आया था। अभी भी बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन है कि किसके ऊपर ये एप्लीकेबल होगा, किन किन ट्रांजैक्शन के ऊपर एप्लीकेबल होगा, किन ट्रांजैक्शन के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होने वाला है। तो मेक श्योर दोस्तों इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहें, आपके बहुत सारे डाउट हैं क्लियर होने वाले हैं। तो देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली कंडीशंस है कि ये आपके ऊपर कब लागू होगा। आपके ऊपर अगर टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल हो रही है तभी आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा, अदरवाइज एप्लीकेबल नहीं होगा। ऐसे बहुत सारे दुकानदार हैं, बहुत सारे ट्रेडर हैं, बहुत सारे सर्विस प्रोवाइडर हैं जो ट्रेडिंग उधार में करते हैं, क्रेडिटर्स उनके बैलेंस में, बुक्स ऑफ अकाउंट में खड़े रहते हैं। लेकिन ये जो डिसअलाउंसेज है ये कौन करेगा? ये जब आपकी ऑडिट होगी तब आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो आपकी ऑडिट रिपोर्ट जो होती है फॉर्म थ्री सी डी उसके अंदर ये लिख देंगे कि इस व्यक्ति ने इसको पेमेंट नहीं की है और आपका डिसअलाउंसेज हो जाएगा। इसके अलावा और कोई भी आपके ऊपर ये रूल एप्लीकेबल नहीं होता है। तो मेक श्योर करें दोस्तों टैक्स ऑडिट आपके ऊपर होती है तो ये रूल आपके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगा। इसके बाद में दूसरा डाउट मैं आपका क्लियर करना चाहता हूं। ऐसा कोई भी बैलेंस दोस्तों, क्योंकि ये जो रूल है आपका एक चार दो हज़ार तेईस से लागू हुआ था, क्योंकि जो आपका 2023 का बजट आया था उसके ऊपर ये अनाउंसमेंट की गई थी कि आपका फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस से ये रूल एप्लीकेबल हो जाएगा। तो एक चार दो हज़ार तेईस के बाद में जो भी आप माल खरीद रहे हैं किसी भी MSME रजिस्टर्ड Person से, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो सिर्फ और सिर्फ एक चार तेईस के बाद वाले जो ट्रांजैक्शंस हैं उनके ऊपर ही एप्लीकेबल होगा। फॉर एग्जाम्पल इकतीस मार्च 2023 को आपने किसी व्यक्ति को, कोई क्रेडिटर्स को पैसा देना था एक लाख रुपए या दस लाख रुपए या एक करोड़ रुपए, और वो आप इकतीस मार्च 2023 वाला पैसा इकतीस मार्च 2024 तक भी अगर आप पे नहीं करते हैं तो उस अमाउंट के ऊपर आपका ये रूल एप्लीकेबल नहीं होने वाला है। ये सिर्फ न्यू जो ट्रांजेक्शन्स होंगी इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के बाद वाली, उनके ऊपर ही एप्लीकेबल होने वाला है। इसके बाद दोस्तों अगर आप किसी से कोई गुड्स खरीदते हैं या कोई सर्विसेज लेते हैं तब तो ये एप्लीकेबल होगा। अगर आप किसी से कैपिटल एसेट खरीदते हैं, जैसे कि फिक्स एसेट, आपने अपनी शॉप के लिए, दुकान के लिए, फैक्ट्री के लिए आपने कोई प्लांट एंड मशीनरी खरीद ली, कोई एयर कंडीशनर खरीद लिया, मतलब जिसको आपने आगे बेचने के लिए नहीं खरीदा है, तो ये आपका फिक्स एसेट होता है, कैपिटल एसेट होती है। तो अगर इस कैपिटल एसेट का अमाउंट आपका पेंडिंग पड़ा है तो section 43 का जो बी का जो एच क्लोज है वो आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, वो आपका खर्चा डिसअलाउ नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस को आपने एक मशीनरी खरीदी थी एक लाख रुपए की और वो पैसा आपने नहीं दिया अभी तक, तो वो आपका खर्चा डिसअलाउ नहीं होने वाला है। इसके बाद में जो अगला दोस्तों आपको जो एग्जम्पशंस मैं आपको बताना चाहता हूं, आप किसी व्यक्ति से माल खरीद रहे हैं या किसी व्यक्ति से आपने सर्विसेज ली और आपके ऊपर टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल होती है तो ये रूल एप्लीकेबल हो जाएगा। लेकिन मेक श्योर आपको ये करना है कि सामने वाला व्यक्ति msme के अंदर रजिस्टर्ड होना चाहिए। आप अगर किसी व्यक्ति से गुड्स या सर्विस ले रहे हैं और वो सामने वाला व्यक्ति msme में रजिस्टर्ड ही नहीं है तो आपके ऊपर ये रूल एप्लीकेबल नहीं होगा।
आपको कैसे पता लगेगा कि सामने वाला व्यक्ति msme में रजिस्टर्ड है या नहीं है? इसके लिए आपको दो काम करने पड़ेंगे दोस्तों। मोस्ट ऑफ द केसेस में तो अब आपको क्या अपने बिल बुक के ऊपर ही msme का नंबर आपको वहां पे छपवा देना है। अगर वो नहीं छापते हैं तो आपको उनसे पूछना है, कंफर्मेशन लेनी है, आपको उनको एक रजिस्टर्ड डाक से या मेल से उनको एक कंफर्मेशन भेजनी है कि डियर सर, इस रूल के अकॉर्डिंग हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आप msme के अंदर रजिस्टर्ड हैं या नहीं है। तो आप हमें अपने msme के सर्टिफिकेट की कॉपी प्रोवाइड कराएं या आप हमें बता दें, डिक्लेयर कर दें कि आप रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं। ऐसा करने के बाद में हफ्ते तक भी कोई रिप्लाई नहीं आता है तो एक लेटर या मेल आपको उनको और डाल देनी है। उनको ये बोलना है कि डियर सर, आपका पिछले मेल का रिप्लाई नहीं आया था और इस मेल में हम आपको लास्ट वार्निंग या लास्ट आपको ऑप्शन दे रहे हैं, आपको टाइम दे रहे हैं कि आप अभी भी बता दीजिए कि आप msme में रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं या किस कैटेगरी में रजिस्टर्ड है। अगर आप 10 दिनों में 5 दिनों के आप अंदर हमें नहीं बताते हैं तो हम ये मान लेंगे कि आप msme के अंदर रजिस्टर्ड ही नहीं है और हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। अगर आप ऐसा काम कर लेते हैं तो सामने वाला व्यक्ति चाहे रजिस्टर्ड भी होगा लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है तो आप यहाँ पे सेफ साइड में हो जाएंगे। तो कहने का मतलब सामने वाला व्यक्ति या तो msme के अंदर रजिस्टर्ड हो या msme के अंदर रजिस्टर्ड होने के बाद वो सर्विस प्रोवाइडर या मैन्युफैक्चरर हो तभी आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा। अगर सामने वाला व्यक्ति एज ए ट्रेडर, जो कि आपको पता होगा लेंडिंग सेक्टर के लिए जो प्रायोरिटी लेंडिंग होती है msme के अंदर जो लोन लेते हैं उसके लिए रजिस्टर करवाते हैं, तो आपके ऊपर ये रूल फिर से लागू नहीं होने वाला है। तो अगर आप सामने वाला व्यक्ति ट्रेडिंग के अंदर रजिस्टर्ड है या रजिस्टर्ड ही नहीं है तो ये रूल आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके बाद में दोस्तों सामने वाला व्यक्ति रजिस्टर्ड भी है और सामने वाला व्यक्ति जो है वो ट्रेडर भी नहीं है, वो सर्विस प्रोवाइडर या मैन्युफैक्चरर है, तब भी आपके ऊपर रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर वो सामने वाले व्यक्ति की टर्नओवर 50 करोड़ से ज़्यादा थी, वो कैसे पता लगेगा दोस्तों? वो या तो टर्नओवर से आप डिफाइन करेंगे या आप उसके प्लांट एंड मशीनरी का जो आपका उसका इन्वेस्टमेंट होता है उसके अंदर डिसाइड करेंगे। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, आपको तीन कैटेगरी में बांटा गया है। एक तो होती है स्मॉल, एक माइक्रो, एक मीडियम। जो माइक्रो और स्मॉल कैटेगरी के अंदर अगर सामने वाला आपका माल देने वाला है तभी ये रूल एप्लीकेबल होगा। अगर सामने वाला मीडियम कैटेगरी के अंदर आ जाता है, मतलब उसकी टर्नओवर ज़्यादा है या उसकी प्लांट एंड मशीनरी के अंदर इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, तब भी आपके ऊपर ये रूल एप्लीकेबल नहीं होने वाला।
इसके बाद में
दोस्तों जो आपका ये आउटस्टैंडिंग अमाउंट था ये 31 मार्च 2024 को पेंडिंग होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपने 1 मार्च को किसी भी व्यक्ति से कोई माल खरीदा या सर्विस ली और उसकी टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा हुआ था कि आप हमें पेमेंट है 50 दिन के अंदर अंदर कर देंगे। अब आपको पता होगा जब टाइम लिमिट लिख दी है कि इतने टाइम के अंदर अंदर पेमेंट करनी है, या वो टाइम या 45 डेज, उन दोनों में से जो भी कम होगा उसके अंदर आपको पेमेंट करनी है। फॉर एग्जाम्पल उस व्यक्ति ने लिख दिया कि 50 दिन के अंदर अंदर आपको पेमेंट करनी है, लेकिन 50 वहां पे एप्लीकेबल नहीं होगा, 45 दिन एप्लीकेबल हो जाएगा। 1 मार्च को आपने वो माल खरीदा या सर्विस ली थी, उसके जो 45 दिन होते हैं वो मार्च पूरा निकल जाता है और 15 अप्रैल को होते हैं। तो 31 मार्च 2024 को आपका ये अमाउंट है पेबल नहीं था, 45 दिन उसको नहीं हुए थे, तो इस केस में भी आपके ऊपर ये section 43H नहीं लगेगा। 45 दिन की जगह 15 दिन का रूल क्या कहता है, अगर सामने वाले व्यक्ति ने माल देते समय आपको कुछ भी नहीं लिखा था, वहां बिल के ऊपर या कोई भी एग्रीमेंट में नहीं लिखा था कि हमको पेमेंट इतने दिनों के अंदर चाहिए चाहिए, तो फिर आपका जो दोस्तों पेमेंट है 15 दिनों के अंदर करनी है। 1 मार्च वाली जो पेमेंट है 15 मार्च तक कर देनी थी और 31 मार्च को पेंडिंग रह गया था, तब ये रूल एप्लीकेबल हो जाएगा। अगर फॉर एग्जाम्पल आपने 20 मार्च को कोई माल खरीदा या सर्विस ली थी और उसके ऊपर कोई भी एग्रीमेंट नहीं था तो 45 दिन की जगह 15 दिन का रूल लग जाएगा और 20 मार्च से 15 दिन आपके जो दोस्तों 5 अप्रैल को होते हैं तो 31 मार्च को ये अमाउंट पेंडिंग नहीं थी, 15 दिन नहीं हुए थे, तो यहाँ पर भी आपका ये रूल एप्लीकेबल नहीं होने वाला है। इसके बाद में जो नेक्स्ट कैटेगरी दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, बहुत सारे छोटे व्यापारी जो अपनी आईटीआर प्रजम्पटिव टैक्सेशन में भरते हैं, सेक्शन 44 ए डी के अंदर जो अपनी सेल का 8 या 6% प्रॉफिट दिखाते हैं, या section 44 A D A के अंदर जो अपनी सर्विस का 50% नेट प्रॉफिट दिखाते हैं। इसका कहने का मतलब यह है कि उनकी टैक्स ऑडिट नहीं होती है, उन व्यक्तियों के ऊपर भी ये रूल लागू नहीं होने वाला है। ये जो MSME की कैटेगरी हमने आपको बताई थी, माइक्रो में, स्मॉल में या मीडियम में, ये दोस्तों टर्नओवर और इन्वेस्टमेंट के आधार पर ही आपकी अपडेट होती है, हर साल चेंज होती है। ऐसा नहीं है कि इस साल आपका कोई भी ऐसा सप्लायर था, सामने वाला व्यक्ति था तो जो आपका इस कैटेगरी में नहीं आता था, सपोज करो वो ट्रेडर था लेकिन अगले साल उस व्यक्ति ने अपना स्टेटस चेंज करवा लिया, वो ट्रेडर की जगह सर्विस प्रोवाइडर या मैन्युफैक्चरर में हो गया, या उसकी टर्नओवर 50 करोड़ से कम आ गई, तो उस साल दोस्तों उसकी कैटेगरी चेंज हो जाएगी, फिर आपके ऊपर ये रूल एप्लीकेबल हो सकता है। इस तरह से हमें दोस्तों जब भी किसी से माल लेंगे या सर्विस लेंगे तो हमें हमारी ड्यूटी बनती है कि हम उससे कंफर्मेशन लेंगे कि आप MSME के अंदर रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं। अगर आप रजिस्टर्ड हैं तो आप एक सर्विस प्रोवाइडर हैं, आप ट्रेडर हैं या आप एक मैन्युफैक्चरर हैं। अगर आप इनमें से कोई हैं तो आप माइक्रो में हैं, स्मॉल में हैं, मीडियम में हैं, या आप हमें अपना सर्टिफिकेट दे दीजिए ताकि उसके आधार पर हम कैलकुलेशन कर पाएँ कि section 43B का जो क्लोज एच है वो हमारे ऊपर एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा। इसके बाद में एक एग्जम्पशन, एक छूट मैं आपको और बताना चाहूँगा जब ये रूल आपका एप्लीकेबल नहीं होता है। दोस्तों आपने कोई भी गुड्स खरीद लिए, आपकी बिलिंग हो गई 1 जनवरी 2024 को, लेकिन वो आपको माल डिलीवर हुआ है एक अप्रैल को, एक अप्रैल को नहीं, आप 1 मार्च को मान लीजिए, 1 जनवरी को आपका बिलिंग हो गई थी लेकिन वो माल आपको मिला है 1 मार्च 2024 को। तो 1 मार्च 2024 को जिस दिन आपने गुड्स रिसीव किए हैं उस दिन से वो 45 दिन या 15 दिन या जो भी एग्रीमेंट होगा वो आपका देखा जाएगा। और सर्विस के मामले में जिस दिन सर्विस रेंडर कर दी है, बाद में आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने कोई वो माल खरीदा, सपोज करो 1 जनवरी को बिलिंग हुई, 1 मार्च को आपका माल आया और 10 दिन बाद आपको पता लगा उस माल के अंदर कोई डिफेक्ट है, उसके अंदर कोई कमी रह गई है, तो आपको सामने वाले व्यक्ति को ऑब्जेक्शन रेज करना पड़ेगा, मुझे आपका माल पसंद नहीं आया, इसकी जो ये कमी है या आप डिफेक्ट है वो दूर करें, ये हमने ऑब्जेक्शन लगा दिया है।
माल उसको बोलना।
तो फॉर एग्जांपल आपने 1 मार्च को माल खरीदा, 10 मार्च को आपने ऑब्जेक्शन लगा दिया और उस व्यक्ति ने 2 महीने लगा दिए कि वो ऑब्जेक्शन ही अभी तक सही नहीं कर पाया, तो 10 मार्च से 10 अप्रैल और 10 मई, सपोज करो 10 मई को उस व्यक्ति ने वो ऑब्जेक्शन या उसकी कमी थी वो सही की, तो 10 मई के बाद में जो 15 और 45 दिन है वो आपके एप्लीकेबल होने वाले हैं।
वहीं से ही आपका अगले साल के लिए ये डेफर हो जाएगा। उस साल के लिए अगर आपने ऑब्जेक्शन लगा दिया है तो ये रूल आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होने वाला है। दोस्तों अगर आपके ऊपर ये रूल एप्लीकेबल हो जाता है, आपके जो टैक्स ऑडिटर हैं वो इस अमाउंट को डिसअलाउ कर देंगे, तो ये मान के चलिए जितना रुपया आपने उनको देना था वो नहीं दिया तो वो आपकी इनकम में जुड़ जाएगा और आपके टैक्स स्लैब के हिसाब से आपको टैक्स देना पड़ जाएगा। हालांकि अगले साल जब आप उसको पेमेंट करेंगे तब आपको वो खर्चे में क्लेम मिल जाएगा, तो इस चीज़ का कोई मतलब नहीं रहता है। मान लीजिए आपकी 5 लाख रुपए इनकम है और 50 लाख रुपए आपने किसी को पेमेंट नहीं करी थी, तो 55 लाख रुपए की इनकम मान लेंगे और 55 लाख रुपए टैक्स आपको देना पड़ेगा। और अगले साल आपकी 5 लाख की इनकम थी और वो 50 लाख रुपए आपने किसी को पे कर दिया अगले साल, तो 50 लाख रुपए की छूट मिल जाएगी। आपकी जो टैक्स की जो दोस्तों इनकम है आपकी माइनस में चली जाएगी, तो ये आपके दोनों ही साल का बैलेंस आपका बिगड़ जाएगा। इसके साथ में ही सेक्शन 15 जो है, सेक्शन 15 MSME एक्ट का एक और ज़बरदस्त बात बोलता है, अगर आप 15 दिन के अंदर अंदर पेमेंट नहीं करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति को आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये इंटरेस्ट क्या होगा, बैंक रेट के 3 टाइम होगा और कंपाउंडेड मंथली होगा। दोस्तों सपोज करो अभी शायद 6.7% चल रहा है, हम एग्जांपल लेके चलते हैं, बैंक रेट चल रहा है 7%, तो 21% पर मंथ के हिसाब से आपको उसको पर ईयर के हिसाब से जो एनुअली मंथली आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा और उस इंटरेस्ट की जो मंथली कंपाउंडिंग भी हो जाएगी। और इस ये जो इंटरेस्ट आप देंगे, इस इंटरेस्ट का जो इंटरेस्ट व्यक्ति दे रहा है उसको इनकम टैक्स के अंदर कोई भी छूट भी नहीं मिलने वाली है। तो इस तरह से दोस्तों इस रूल को, इस सेक्शन को 43BH को आप बड़े ही सीरियसली लें, आप अपना MSME नंबर अपने बिल पर छपवाएं, सामने वाले व्यक्ति को टाइमली पेमेंट करें। ऐसा कोई, कोई दिक्कत आ भी गई है तो आप उसका ऑब्जेक्शन रेज कर दें ताकि टैक्स ऑडिटर आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट आपके खर्चे को डिसअलाउ ना करें, क्योंकि उनके ऊपर भी बहुत सारा प्रेशर रहता है नीट एंड क्लीन बिल्कुल साफ ऑडिट आपकी करने की। तो इस तरह से इन इन व्यक्तियों के ऊपर ये रूल एप्लीकेबल नहीं होते हैं, बाकी सब लोगों पर एप्लीकेबल होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कोई भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन दोस्तों आपका रह जाता है तो कमेंट करके हमसे पूछें। ये वीडियो कैसी लगी हो, अच्छी लगी या बुरी लगी वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और भी दोस्तों इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर लें अभी तक नहीं किया तो, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।